तो कहा गया कि बुरे विचारों के साथ सही काम भी बिगड़ जाते हैं। कुंठा, गुस्सा, अफसोस और दूसरे कई नेगेटिव विचार हमारे कामों पर हावी रहते हैं। हम एक गलत काम को दूसरे गलत काम से ठीक करने की कोशिश करने लगते हैं। एक हार्ट टोल लिखते हैं, आप क्या करते हैं उससे ज़्यादा मायने इस बात के हैं कि आप क्या हैं। काम करने से पहले ज़रूर सोचें कि आप किस विचार में हैं और अगर आपके ऊपर इमोशंस हावी हैं, आप बहुत अधिक खुश हैं, बहुत अधिक दुखी हैं, किसी ईर्ष्या में या भी किसी प्रकार के इमोशन में जब आप कोई निर्णय लेते हैं तो संभावना इस बात की अधिक होती है कि आगे चलकर आपका जो निर्णय होगा वो आपको पश्चाताप ही देगा। नमस्कार, गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का Study with Gyan Prakash में। दोस्तों आज 21 दिसंबर है और दिन है सोमवार का, तो एक नया सप्ताह शुरू हो रहा है, नए उत्साह के साथ, नई प्रोग्रामिंग के साथ शुरू करते हैं। और इस बार खुद से ये वादा करिए कि इस सप्ताह आप अपनी स्टडी को बहुत अधिक ध्यान देंगे और एक कोई मोटिवेशनल बुक जरूर पढ़ेंगे। तो दोस्तों बात करते हैं पुलिस भर्ती परीक्षा के बारे में। दूसरे दिन की परीक्षा भी संपन्न हुई और रविवार को महज सैंतीस फीसदी ही परीक्षार्थी परीक्षा में शामिल हुए हैं। तो ऑल ओवर आप देख रहे हैं कि इस बार की जो पुलिस भर्ती परीक्षा हुई है उसमें जो टोटल आंकड़ा आ रहा है वो पचास फीसदी से कम आ रहा है। जो कुछ भी कारण रहा हो, लेकिन अभ्यर्थियों की उपस्थिति ये बहुत ही कम रही है। पुलिस आयुक्त डी के ठाकुर के मुताबिक रविवार को कुल एक लाख बासठ हजार दो सौ सोलह अभ्यर्थियों को परीक्षा में शामिल होना था, लेकिन दोनों पालियों को मिलाकर देखा जाए तो साठ हजार छः सौ सोलह परीक्षार्थी ही परीक्षा में शामिल रहे हैं। परीक्षार्थियों ने बताया कि दूसरे दिन का पे, जो पेपर था वो थोड़ा कठिन था तुलना में पहले दिन के। रीजनिंग और जीएस के सवालों में अभ्यर्थी उलझे रहे, उन्हें दो घंटे में कुल 150 प्रश्न हल करने थे। और दोस्तों एक खबर जो कि तेज़ी से वायरल हो रही है, जिसमें यह बताया जा रहा है कि परिषदीय विद्यालयों में इस वर्ष भी छुट्टी होगी। तो इस पर जो विभाग ने विद्यार्थियों और शिक्षकों में जो ये भ्रम फैल रहा है इसको लेकर सफाई दी है। हालांकि ये खबर कुछ अखबारों में भी पब्लिश हो गई थी, तो हालांकि इस पर अब बिल्कुल क्लियर हो गया है कि परिषदीय स्कूलों में इस वर्ष अवकाश नहीं होगा। जो शीतकालीन अवकाश होता है वो इस वर्ष नहीं होगा। 2020-21 जो वर्तमान सत्र है 2020-21 में शीतकालीन अवकाश नहीं होगा। बेसिक शिक्षा विभाग ने 2021-22 के शीतकालीन और ग्रीष्मकालीन अवकाश को लेकर जारी आदेश को जो भ्रम फैल रहा है उस पर अपनी सफाई दी है। विभाग की अपर मुख्य सचिव रेणुका कुमार ने 14 अगस्त को टाइम एंड मोशन स्टडी के आधार पर शैक्षणिक कार्यों के लिए समय अवधि कार्य निर्धारण का आदेश जारी किया था। इसमें पांचवें बिंदु पर 2021-22 में 31 से लेकर 31 दिसंबर से 14 जनवरी तक शीतकालीन अवकाश और 20 मई से 15 जून तक ग्रीष्मकालीन अवकाश घोषित किया गया है। इस पर शिक्षकों और विद्यार्थियों में चर्चा थी कि इस साल इकतीस से चौदह जनवरी तक शीतकालीन अवकाश रहेगा। तो लखनऊ के बीएसए दिनेश कुमार ने बताया कि जारी आदेश जो है वो 2021-22 के लिए, यानी कि अगले सत्र के लिए है, वर्तमान सत्र में कोई अवकाश नहीं है। और दोस्तों इसी के साथ प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति की ओर से लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को ज्ञापन देकर प्रारंभिक परीक्षाओं का संशोधित उत्तर कुंजी जारी करने की मांग की गई है। समिति के अध्यक्ष अवनीश पांडे ने बताया कि आयोग सभी परीक्षाओं की अंतिम उत्तर कुंजी जारी करें। कहा कि उत्तर कुंजी नहीं जारी करना न्यायालय के आदेश का उल्लंघन है। और एसएससी की ओर से जो दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर और सीएपीएफ परीक्षा 2020 हुई थी, तो पेपर वन की उत्तर कुंजी आयोग ने website पर जारी कर दी है। परीक्षा एसएससी ने 23 नवंबर से 25 नवंबर तक केंद्रों पर आयोजित की थी। आयोग की ओर से 20 से 24 दिसंबर तक का समय अभ्यर्थियों को दिया गया है कि अगर कोई सवाल या उसका उत्तर है तो उसको वो चुनौती दे सकते हैं। दोस्तों आने वाली जो बहुप्रतीक्षित आपकी भर्ती है, लेखपाल भर्ती, तो उसके लिए एक बहुत ही ज़रूरी सूचना मैं आप लोगों को देना चाहूँगा। दोस्तों यहाँ पर आप लोगों से बहुत सारे लोग एक ये सवाल करते हैं कि जो लेखपाल के पद होते हैं उसके लिए क्या ट्रिपल सी अप्लाई मतलब होगा, ट्रिपल सी ज़रूरी है? तो दोस्तों यहाँ पर एक बात बिल्कुल आप क्लियर समझ लीजिए कि जो अदर स्टेट के हैं वो लोग भी अप्लाई कर पाएंगे इस लेखपाल भर्ती में। हालांकि उनको जो है जनरल मान के ट्रीट किया जाएगा, सामान्य सीटों पर भी फाइट कर पाएंगे। रिजर्वेशन का जो लाभ होता है वो केवल उत्तर प्रदेश के जो निवासी होंगे उनको ही मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पर एक बात ध्यान रखना, अभी लेखपाल भर्ती के लिए जो नोटिफिकेशन जारी होना है, मेरे हिसाब से पेट के बाद ही परीक्षा होगी। UP triple S C PET परीक्षा ये अप्रैल में होने जा रही है, जिसके लिए प्रैक्टिस सेट मैं लगातार अवेलेबल करवा रहा हूँ। आप लोग अपनी तैयारी अच्छे से करते रहें। मैथ और रीजनिंग में प्रॉब्लम आ रही है, मैथ और रीजनिंग की क्लास भी बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करने जा रहा हूँ, तो आप लोग उसमें देखिए और निश्चित रूप से आप सफल रहेंगे। और ऐसी क्लास आप एक बार अंतर आप स्वयं महसूस करिए कि क्लास आपकी कैसी क्लास आपको कैसी लगती है। फिलहाल फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप लेखपाल भरना बनना चाहते हैं तो आपको किसी भी स्ट्रीम में ट्वेल्थ पास होना है और ट्रिपल सी का कोर्स आपके पास होना चाहिए। ट्रिपल सी तीन महीने का कोर्स होता है, नब्बे दिन का कोर्स होता है, और अगर आप अभी अप्लाई कर लेते हैं तो अगले दो महीने के बाद इसकी परीक्षा हो जाती है। तो पूरी संभावना है कि अगर आप अभी आवेदन कर लेंगे तो लेखपाल भर्ती का जो नोटिफिकेशन है उसके आने से पहले पहले आपके पास ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट भी आ जाएगा। तो ट्रिपल सी इज मस्ट, तो ज़रूरी होगा कि आप ट्रिपल सी ले ही लें, ठीक है, क्योंकि ट्रिपल सी सिर्फ लेखपाल भर्ती नहीं, अन्य बहुत सारी परीक्षाओं में भी आपके काम आएगा। तो ये एक ज़रूरी कोर्स है जिसको मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इसे कर लें। और दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे आरपीएससी के बारे में, तो आरपीएससी जो था नेट के इक्विवेलेंट एक सेट परीक्षा करवाता था, state level eligibility test for the assistant professor भर्ती। हालांकि 918 पदों पर आरपीएससी ने असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए विज्ञापन जारी कर दिया है, लेकिन पिछले सात सालों से 2013-14 के बाद से राजस्थान लोक सेवा आयोग जो है सेट परीक्षा नहीं करवा पाया है।
सेट परीक्षा उनतीस विषयों में आयोजित की जाती थी पहले। दो हज़ार तेरह चौदह में आयोग ने काम की अधिकता को देखते हुए सरकार को पत्र लिखकर कहा कि सेट परीक्षा को अन्य किसी एजेंसी से करवा करवाई जाए। इसके बाद से राजस्थान में सेट परीक्षा नहीं हुई और राज्य सरकार ने सेट परीक्षा करवाने के लिए न तो आरपीएससी को पाबंद किया है, न ही किसी एजेंसी को परीक्षा कराने के लिए चुना। तो यही वजह रही कि पिछले काफ़ी समय से छः सात सालों से परीक्षा हुई नहीं। अब यहाँ पर जो विज्ञापन जारी हुआ है नौ सौ अठारह पदों पर, तो इस पर जो एलिजिबिलिटी है वो या तो नेट हो या फिर स्लेट हो, लेकिन नेट क्वालिफाई करना अपेक्षाकृत स्लेट के ये थोड़ा सा मुश्किल होता है। इसलिए जो अभ्यर्थी हैं वो इंतजार करते हैं कि वो स्लेट को क्वालिफाई, स्लेट जो परीक्षा होती है उसको क्वालिफाई करेंगे। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर अब बहुत कम लोग हैं जिनके पास ये एलिजिबिलिटी है और विज्ञापन जारी हो गया नौ सौ अठारह पदों पर। तो जितने भी लोग आवेदन करेंगे, संख्या कम रहेगी तो उनमें फाइट भी कम होगी, आसानी से उनका सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन जो अभ्यर्थी बनना चाहते थे असिस्टेंट प्रोफेसर, वो सेट के अभाव में नहीं बन पाएंगे। आरआरबी के बारे में बात कर लेते हैं। तो आरआरबी का नोटिफिकेशन जो है वो जारी हो गया है। देखिए, अगर आप सीबीटी टेस्ट देना चाहते हैं तो website पर जाइए, आप वहां पर लिंक पा जाएंगे और वहां पर लॉगिन करके आप सीबीटी को एक बार प्रैक्टिस कर सकते हैं घर पे कि किस प्रकार से परीक्षा होनी है। और जो एडमिट कार्ड दोस्तों ये 24 दिसंबर को जारी होगा और सीबीटी परीक्षा का जो पहला चरण है वो 28 से 13 जनवरी के बीच में होगा। कुल एक दशमलव दो पाँच करोड़, मतलब एक करोड़ पच्चीस लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था इस भर्ती में और 23 लाख अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल होंगे चरण एक में। कोविड नाइन्टीन महामारी की स्थिति को ध्यान में रखते हुए परीक्षा को कई चरणों में कराया जा रहा है। तो लेवल वन की परीक्षा होने जा रही है 28 तारीख से। सभी योग्य अभ्यर्थियों को विभिन्न चरणों में सीबीटी के लिए बुलाया गया है और उसी शेड्यूल के अनुसार उन्हें सूचना भी दी जाएगी। तो एनटीपीसी भर्ती परीक्षा के लिए पैंतीस हज़ार से ज़्यादा पदों को भरा जाना है। तो दोस्तों ये थी आज की सारी updates. Thank you so much for watching the video. हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। दोस्तों करंट अफेयर्स की तैयारी आप लोग जरूर करते रहो, क्योंकि करंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. चाहे आप सुपर टेट की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप कोई भी परीक्षा हो, करंट आपकी बहुत अधिक हेल्प करेगा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आगे दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।